ये उट्सुप गेज्स कैसे आपसे भी लोग वेलकम बैक टू अधर गेम वीडियो तो कैसे हम दूहर से किलने चारे हैं मतलब कि सुबह ओ चुकी है और ये जोंबी को भी मैं बताता हुं इस को बढ़ा हो यह तो बड़ा ही ताकत वर संबी मतलब के कुछ अलगी घेट पर चिपका हूँ तो अब ही सबसे पहले अप देख पारे हो कि यह मेरा क्राफटी टेबल है और यह अपर में दोनों को रख द यहां पर काफी सही लगेगा वैसे कहीं भी रगव कोई दिक्कत की बात नहीं है तो मैंने आपर अपना बेड़ भी रख दिया जब सो जाएंगे तो कि आज के वेला एपिसोड जो है बहुत जदा कर दो इन से नडी निकला और आधे एरिया में नदी हो चुकी है तो क्योंना उस साइड भी निकाल दिया तो अभी विलाल मेरे जो घर है कुछ इस टाइप का हो गया तो मैं पता कहाता हूं पूरा दोनों साइड से एक दम बरावर जा दोनों साइड से आने कि लुक जा सेम हो और मिलको इधर से भी निगालने बाई दोनों तरफ से पानी आ चाहिए तो वो जो चीजा मैं सोचनों अभी करते है ओ भाई सब यह देखो यह काखुमरे यह तरह त काफी खतरनाक तरीके से और यहां पर भी मैं किसी बेसमेंट में सौक्ता क्यूत्भी काफी तगडी ब्हा स्मयंट पर में एंटर हो गया हूं अब ऴी तो खाते है लोगा जितने भी अपने अ जितने भी टूल सोते अंपनी स्वार बनानी हैं चाफी जानेवाले उस से पह सबसे वहले मैं वूट इकठी कर रहा हूं इस वूट की थुरू नहीं काफी सारे मतलब कि अपने स्टोन पिक एक्स हो गया मतलब की स्टोन स्टोन स्वर्ड होगी सब कुछ एकदम बना लेंगे ताकि कोई भी दिक्कत ना है क्योंकि कुछ पता निया के अंदर कैसा अनिमन न पानी आएगा लेकिन वह काम बाद में करेंगे अभी दिन हो रहा है जितनी माइनिंग कर सकते हैं अभी कर लेते हैं वरना रात में भोजर दिक्कत आती है तो मैंने काफी सारी वुड कलेक्ट कर लिया अभी फटा फट जाने वालों क्राफ्टिंग टेबल पर और यहां पर पर दो लगाना है तो अभी जो अपना घर काफी बढ़िया गुड लुकिंग हो चुका है तो यह में मेरा रूम है इसको मैंने भी टैंपरेरी बना रहा है तो मैं सोच रहा हूं कि नीचे बेस्मेंट पर अपना घर बना हूं तो आपका क्या कहना है मुझे कमेंट में रहलों यहां लगेता घर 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 घ्चमे सब्सक्राइब पास काफ़ी सारी स्टिक साजिगी अब अब इस स्टिक के था रूसन यहां पर ले लिए और तो तीन extra stone sword ले लिए और एक wooden sword भी है और साथ में shovel भी है stone के तीन तीन तो मतलब काफी सारा समान मैंने कठा कर लिए ताक कि क्योंकि हम cave में जाने वाले हैं और वहाँ पर जाने में दिक्कत बहुत ज़्यादा आ सकती है और यहाँ पर दोपैर होगी है तो रात उने में भी टाइम निलागे शाहम होगी अंधेरा होगा रात होगी जोंबी आएंगे तो उससे पहले पहले हमें उस cave के अंदर घुसना है और देखते हैं और उस cave के अंदर हमें कोन कोन मिलने वाला यह वाला रसता है तो भाई चल कर देखते हैं इस cave के अंदर हमें क्या मिलने वाला भाई मैं पूरी खोट डाले हूँ है इस वाली cave को भाई काफी ज़्यादा खतरनाक है तो मुझे नहीं बहुत ज़्यादा ध्यान से जाना पड़े है क्योंकि एक भी तगड़ा alien इसके अंदर हुआ अब एक बी तगड़ा जो भी monster डाइब कह सकते हुआ तो भुच ज़्यादा दिक्कत होएगी तो भाई मेरको तो लग रहा है यह जो केव है ना काफी जादा अंदर है मतलब कि मैं बस जाय जा रहा हूं यहां पर कुछ अलग टाइप के पत्थर भी है अब एक रास्ता लेफ कि डांग, तो मैं छोड़ूंगा इन है आजा आजा अजा आजा आजा मेरको नहीं डर बार बेटा ओ भाई सब एक के बाद यह जोंभी लाइन से अपर चड़े जा रहे है लेकिन मिरको कोई दिक्कत की बात हाई है नहीं तो मैं यहां पर तो थोड़ी सी ना रात हो गया औ बाई मुझे समझ ने आ रहा है मैं कहा पर जाता जा रहा हूं ओ भाई साब यहां पर काफी सारा इस अगरम इन पर क्योंसे तरीके से चलो ॥ इतुना सारा लवा और यहां पर जरना किर extermin हैं अगर भी एदर से गिरा तो है फोड़ा हैन्हीं काम करते हैं मेरको ना इन मड का यूस करकर के वहां पोचना है इस तरीके से चलो यहां पर भी मैंने मड लगाना शुरू कर दिया है नीचे कूच जाओंगा वैसे रिस्क ना बहुत जादा इस तरीके से जाएंगे एकदम बिल्कुल प्यार से जाओंगा वाई कोई भी दिक्कत अभी होन करके नीचे पोचना आज कुछ भी करके लेकिन यहां पर तो काफी गलत सीन है यार ओके तो यहां पर भी मोतर गया धीरे धीरे चलेंगे नीचे क्योंकि जहां मैंने जल्दवाजी करी वहीं कर पाड़ जाने वाली है में वह कंफॉर्म पता है तो कैस अभी नीचे जाने का पानी कहां पर जाने वाला मुझे वह देखना पड़ेगा तो भाई अभी मैं बहुत ज़्यादा गहराई मेरे सामने देखो पूरा पूरा उपर देखो वाई क्या नजारा है मैं बहुत जादा अंडर्ग्राउंड आगे और यहां पर एक के बोर जारी है और भी जादा अ जल्दी से निकलना पड़ेगा यहां रस्ता बंद है चलो अच्छी बात है कहीं तो रस्ता बंद हुआ और यह कौन सा इटम है यह तो पहली बार देखना है डायमंड होता कैसा देखने में तो यहां पर नहीं से उठाना पड़ेगा तो मैं इसको ठाने के लिए कुछ ने क यूज़ा अगर आपको पता हो तो कमेंट में जरूर बताना शायद इससे ना हम अपना बना सकते मुझे लग रहा है क्योंकि मैंने देखा माइन करफ में ब्लू कलर के भी होते हैं तो शायद इससे वही हो सकता होगा वैसा ही कुछ हो सकता होगा तो अभी मेरे को यह रस्त करने होने चाहिए भाई यह तो काफी टाइट है तोड़ने में और मैंसे तोड़ने में पानी में गिर जाएंग यार यह पता नहीं कहा है थोड़ी बहुत इसकी लुक जो है गोल्ड जैसे तो मैं काम करता हो ना पहले मैं नीचे एक बेस बनालता हूँ जहां पर मैं करने में ना काफी यूनिक से लग रहे हैं अपने बैग में देख ले तो हां यार यह उठी नी रहे हैं यार मैं इतना जादा बेस्मेंट आगे हो लेकिन ना मेरे को यह बेसिक सी चीज समझ नहीं आ रहे कि इसका यूस क्या है भाई मतलब कि यह बनाए इन्होंने किस अब हो गया इसका आगे चल गए निकल सा ओर आगे आ चाहां यहां पर कोली कोल कोली कोल इसके एलावा कुछ भी नहीं मिल आगे एक रास्ता और भाई कितना जादा अंडर्राउंड है यार यह यह पर फोड़े से कुछ और अलग आइटम दिख रहे है तो इसको भी तो इक तो न मेरे बैग में यह पतानी के आपड़ा इसको मैं अपने उपर पहना सकते हो और मेरा करेक्टर इस टाइम बहुत तगड़ा हो चुका है तो इससे मेरे को काफी तगड़ी आर्मर वाली ड्रेस मिली थी यानी चलो सही है अब यहां पर यह पतानी कौन से पत्थर है काफी सारी चीज़ें यहां पर यूनिक मिले मतला कि जो भी यह देखो जैसे कि यह है यह मुझे समझ नहीं आ रहा कि एक तो ना टूटने में इतना टाइम लगाता है पूछो मत और जब टूट जाता है न तो फिर उसके बाद कलेक्ट नहीं होता है यह पता नहीं क्या यह बस जाता ही रहता है कुछ तो इससे हो रहे है मेरी वेस्ट की हेल्थ वड़ रहे है पतानी तो यहां पर अभी मैंने अपने प्लेयर को दो ब्रेड यहां पर इसको मैंने काफी तकड़े वाला मार तिया है पर यहां पर मिला थाना काफी सही है यार मेरे सबसे ने उससे कम हलते जाएगी जहां तक मुझे ऐसा लग रहे है क्योंकि हमने ने अभी शिट यार मैं लावा में कहां गिर गया यार भाई जितना भी मैंने लूटा सारा का सारा रह गया यार मतलब कि मैं फलो में भागता बाग जा रहता और इसके इंदर गिर गया वाई यार सची में के बहुत ज्यादा खतरनाग है तो चलो जबी ए इस घर के बाहार यह काफी मस्त लग रहे है देखने में और इसको अपने घर के भार सजाएंगे तो काफी बढ़िया लगेगा अपना घर भी और यहां पना मैं सोच रहा हूं थोड़ा बद विलेजर्स का ना समान उठा लेते हैं काफी अच्छी अच्छी भी होती है इनके बास तो यहां पर करेट के अंदर भाई एकदम खाने पीने का समान पूरा भरा पड़ा है तो पूरी की पूरी क्रेट ही ले चलता हूं लो भाई अब एकदम मस्त समान मैंने भर लिया भाई पेट पूरा भर जाएगा भूक नहीं लगने वाली अगर लगेगी तो थोड़ा बहुत खा लेते अगर वो जगा मेरे को पहले दिखती न तो मैं अपने अगर यहां की वज़ाए वहां पर बनाता मतलब कि नहीं एकदम लेक है उसके बीच अपना घर बनाते वहाई कितना बढ़िया लगता तो वह तो चलो बात ही देखेंगे फिलाल गिवाला जो गरस पे काफी अदा मेह लगा दिया है तो पहले इसको कम्प्लीट करेंगे वहाला भी अपना घर बना लेंगे और यहां पर काफी सही लग रहें वाले पत्थर इन पत्थर को मुझे ना समझ नहीं आ रहा कहां पर लगाना चाहिए भाई मतलब देखने में अच्छे हैं बट लगाएंगे एक काम क करते हैं जुतनीमी साँ एन पशल करते में और यहां पर दो अख्रस अंगाना द्गावाला वुद्ध नए अपने बहुत काम आने वाला बहुत है अब एक काम करता है जो में स्टोन पिकेक्स मिले ना पहले में इसको करता हूं और यहां पर थोड़ी बहुत पत्थर तोड़ते हैं जो की काम के नहीं है अपने मतलब कि जो की जगा बेकार कर रहे हैं देखने में लुकिंग तो भाई यहां पर थोड़ी और रहात हो कि तब आएंगे जोंबी जोंबी तो पहले आगे चलो भाई अब पिटने के लिए रडी हो तुम लोग सारे ओके तो अभी चलते भाई जितने भी कीडे मोटे जितने भी अनिमल है अनिमल ना सब को मारने की बारी आगी है तो सबसे पहले सैब यहां दो इतनी तीज आर आटां यहां पर यहां पर यहां ने मकडी को भी तीज अवय तीर मारे थे भाई सब मेरे दो य। अनिडर दीख रहे हैंले क्धकर लेकिन वहां से चलता हैं लोग क्र मने लूड़ने ना немножко सण जाओं कैसे मारने का ट्राय करूं भाई मैं इतने अपने घर के पास आजाता हूं ताकि कोई दिक्कत आता हूं फटावट यहां से भाग जाओं और यह किसी के अंदर जा रहा हूं यहां पर आप देख पार ओ भाई यह तो गया वह यह बाहर निकल गया सीधा एक सिद्ध में अब कोषिस करता हूं पीछे मत देख पीछह मत देख को थी एस है कि निकल निकल भाइ ओ भागो अभाव मेरे और यह अपर depends डिए पक्यों जबagther उर्में ने मार दया लेकिन इस अ तो मिरसे बचने नी वाला वैसे मैं से मारूं कैसे और उसको माना अच्छी में बहुत जदा मुश्किल है अभी ना फटावट सबसे पहले यहां पर यह जितना भी समान मेरे से गिरा है सारा का सारा पहले वापी उठाता हूं तो यह फायदा होता है अगर आपको अपने मरने वाली लोकेशन पता है तो आप वापिस आके सारा का सारा सामान उठा सकते और इस जोंबी को देखो इसको पिटने का ना बहुत जदा मन कर रहा है इसलिए मेरे बास भकता भकता चला आया इदर आपको मतलब कि एंडर मैं ने मार देगा तू भी मार देगा चुप चाप से अब आपका चाहिए तो भुजा दिखल जाएगी और कल भी मैंने थोड़ा बद कोल यहां से कल्यक कर आ था लेकिन वह सारा का सारा उसी मतलब जो जिसमें केव में गए थे वह सारा का सारा उसी केव में गिर गया मैं इतना सारा समानतर ने मेरे पास इतने सारी सौर्ड थी स से सारे के सारे वही पर रहा है तो वैसे मेरे को अब एक चीज और कर नी थी तो यहां पर दिखाया था कि उथे टनल खोड़ी तो वहांसे पानी आने लग गया था लेकिन जो मतलब गर के इधर ना पानी की साईड आ रहा तो मैं चाहता हूं कि पानी ना दोनों साईड तो सब्सक्राइब करने से खोदना शुरू करते हैं तक एकदम पानी भी मस्त लगना चाहिए और यहां पर जैसी में से नीचे तक एकदम पूरा जितनी भी इन्होंने मिट्टी निकाल लगेना पहले इनी सबको हटाता हूँ ताकि नदी जो है पूरे में एकदम बहती हुए और यहां पर नदी का जो बहाव है नर एकदम कम सा हो रहा है तो मुझे यह तोड़ना पड़ेगा ताकि नदी जो है पूरी फूली स्पीड में यहां पर यहां पर बहती बहती आगे चली कि यहां पर अभी काफी सई सीन अमने कर दिया लेकिन नदी को उस साइट से निकालने के लिए यहां से कोई उसका लेना देना नहीं तो हमें आगे जाना पड़ेगा ताकि नदी जो है उस साइट से निकले और वहां पर जाकर हम कहां पर चित करेंगे नती निकल जाए उस साइट से वह मेरे को देखना पड़ेगा ओके यह अंदर गर रहा है पानी से डर लगता है दिन से डर लगता है तरह तेरी आसी कि तैसे तो मैं बिल्कुल निरता एक यही विचारा ऐसा जोंबे जिससे मैं बिल्कुल भी नहीं डरत हूं तो यहां पर नहीं से रहा है खोदना शुरू करता हूं मेरे को पता नहीं कहां पर निकलने वाला है शायद से अपने गेट के लेफ्ट में निकल जा जहां तक मेरा आइडिया है चल कर देखते है क्या सीन है तो कैस जैसा कि मैंने का था कि यह मेरे घर के एकदम उस भाई एकदम बड़ी अजगा से निकला है और यहां पर बिल्कुल सही है बिल्कुल सही है कोई भी दिकत ने कर देखो अरे तेरे को भी आने का मरने के लिए तो यहां पर मैं से हटाता हूं इसको बाइघ मेरे पास नहीं पर पिछली बार बे मतलम मारता है मैं बता रहा हूं कमें बंगें उन्र में नहीं कहता है यह मुझे पता नहीं यह बाकीव कम तुर बाइड आ यह जब लगाना पड़े के लिए रे लगजा उपर जा सवतो हूं भाई यहां पर अभी एक काम करता हूं अपने घर के अंदर चल के चुप चाप से सो जाता हूं और उपर से जलके नजारा देखना है कि अपना जो घर है अब किस टाइप से लग रहा है पहले तो मैंने दिखाई दिया था कि हाँ कैसा लग रहा था एक साइट से नदी निगली थी बहुत जादा ही तकड़ा लगने वाला नजारा उपर ही चल कर देखने में मझा आएगा तो यह जो मैंने एरिया बनाया यह व्यू लेने के लिए बनाया है कि हाँ भाई कैसा सब कुछ दिखने वाला है तो वैसे है सब कुछ एकदम परफेक्ट लग रहा है लेकिन जो में बेकार लग रही है तो आप मुझे सजेशन देना कि मुझे और आगे क्या करना चाहिए और अगर आपको यह वाला एपिसोड अच्छा लगा था फॉट वीडियो का लाइक कर देना वैसे इस वाले एपिसोड में में कुछ खास करना चाहता था मतलब के अंदर कुछ ज लाइक के लिए तो जल्दी जाओ लाइक का बटन दबादो और मुझे पूरी अमीदा आप लोग एम कंप्लीट कर दोगे और जिसने इस्टा पर फोलो नहीं कर रहा है जल्दी फोलो को लो सब्सक्राइब कर देना चैनल को देवार आज की वीडियो में वीडियो में झाल